Hello learners, myself Shailesh Tyagi, physics educator at Unacademy offline centre Indore. बच्चों, जैसा कि अब हम सब जानते हैं, आपका JEE Mains 2023 का First Attempt हो चुका है और कुछ खट्टी मीठी यादों के साथ हमने इसे ओवरकम कर लिया है। ठीक है, आ, सबसे पहले तो आप सभी बच्चों को बहुत बहुत बधाई। ठीक है, आप लोगों ने पूरे साल मेहनत की थी। ठीक है, और ये अटेम्प्ट आपने जिसका भी जैसा भी रहा उसने अपने पूरे प्रयासों के साथ ये अटेम्प्ट दिया। ठीक है, लेकिन हो सकता है कि बहुत सारे बच्चों का ये अटेम्प्ट उतना अप टू मार्क नहीं रहा या उतना नहीं रहा जितना कि वो एक्सपेक्ट कर रहे थे। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि हमारा सब कुछ खत्म हो गया है। ठीक है, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है और हमारे पास अभी एक और अटेम्प्ट है। ठीक है, most probably April first week में वो अटेम्प्ट आपका फिर आएगा एक बार, और एक बार फिर हम उसी जोश और जुनून, ठीक है, और पूरे जज्बे के साथ और ज़्यादा बेटर प्लानिंग और ज़्यादा बेटर प्रिपरेशन के साथ हम सेकंड अटेम्प्ट को फेस करेंगे। तो बच्चों, सबसे पहले तो आ, मेरा आपसे जो सबसे पहली मेरी जो एडवाइस है आपको कि अब बिना एक भी दिन गंवाए हमें सबसे पहले अपना सेल्फ असेसमेंट करना चाहिए कि हमने क्या गलतियां अब तक की या कहां पे कमी रह गई। ठीक है, पेपर का एनालिसिस, उसके अलावा अपनी लाइफस्टाइल का एनालिसिस भी करने का टाइम है कि अब हम सेकंड अटेम्प्ट में एटलीस्ट वो गलतियां तो बिल्कुल नहीं दोहराएंगे जो हमें पता चल चुकी हैं। ठीक है, First Attempt में जो हमारे सामने जो चीज़ें आ चुकी हैं, जो मिस्टेक्स हमने की हैं, अब सेकंड अटेम्प्ट में वो मिस्टेक्स हम बिल्कुल नहीं करेंगे। जिनका बहुत अच्छा हुआ है उन्हें और ज़्यादा अच्छा करना है। ठीक है, और जिनका किसी वजह से कुछ गड़बड़ हो गया है उन्हें चिंता का नहीं, चिंतन करने का समय है। सोचो, बैठो, ठीक है, आप अपने टीचर्स, अपने एडुकेटर्स, जिन लोगों ने आपकी हेल्प की है, ठीक है, जो आपके मेंटोर हैं, आप उनके साथ बैठ के डिस्कशन करो और एक टाइम बाउंड प्लानिंग तैयार करो कि अब नेक्स्ट अटेम्प्ट में हमारी परफॉर्मेंस कैसे अच्छी खासी इंप्रूव हो सकती है। और बिल्कुल हो सकती है बच्चों, बिलीव इन मी, मैं सच बोल रहा हूं। ऐसा बहुत बार हुआ है कि पहले अटेम्प्ट में बच्चों ने उतनी अच्छी परफॉर्मेंस शो नहीं की और बाद के अटेम्प्ट में वो बहुत सारे बच्चों से भी काफ़ी आगे निकल गए। तो ये टाइम है कि हम अपने आप को प्रूव करें, ठीक है, अपने पेरेंट्स, अपने रिलेटिव्स और जिन लोगों के अपने टीचर्स जिनके सपने आपके साथ जुड़े हुए हैं, उन सपनों को भी पूरा करें। तो सबसे पहले बच्चों, मैं आपसे यहाँ पे जो सबसे पहला पॉइंट मेरा ये है कि आपको अपने रिवीजन का टाइम बाउंड प्लान तैयार करना होगा। अब यहाँ भी दो तरीके के स्टूडेंट्स हैं। पहले स्टूडेंट्स वो हैं जो अभी प्रेजेंटली ट्वेल्थ में हैं, तो उनके सामने तो अब दो तरीके की बातें आ जाती हैं कि आपका अराउंड ट्वेंटी फोर्थ फेब जो है, फेब का जो लास्ट वीक है, आपके बोर्ड एग्जाम्स भी आ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद लगभग मार्च एंड तक आपको बोर्ड के एग्जाम्स देने हैं। तो बेटा आपको भी अगर आपका पहला अटेम्प्ट अच्छा हुआ है या आपका अटेम्प्ट कुछ गड़बड़ हो गया है, तब भी आपको ये ध्यान रखना है, बोर्ड का एग्जाम अपने अपने हिसाब से आपका चलता रहेगा, लेकिन कहीं ना कहीं हमें jee की जो प्रिपरेशन है उससे बिल्कुल आउट ऑफ टच नहीं होना है, ठीक है। अभी फेब ट्वेंटी फेब तक, ट्वेंटी फर्स्ट, ट्वेंटी सेकेंड फेब तक आप अपनी बोर्ड की प्रिपरेशन को तो बना के रखें, और वैसे भी हम जब आईआईटी की प्रिपरेशन करेंगे तो कहीं ना कहीं वो बोर्ड की प्रिपरेशन में हमें हेल्प तो करेगी। निश्चित रूप से जो डेरिवेशंस हैं, लास्ट टेन इयर्स के जो पेपर्स हैं, उनको आप अच्छे से एनालाइज करें, ठीक है, क्योंकि परसेंटेज का भी क्राइटेरिया हमारे पास सामने होता ही है, नो डाउट। लेकिन आप जो बच्चे अभी ट्वेल्थ में हैं, प्रेजेंटली ट्वेल्थ में, उनको मैं एडवाइस देना चाहूंगा कि अगर आपका किसी कारण से कोई एक या दो टॉपिक छूट गया है किसी भी सब्जेक्ट में और आपको लगता है कि आप उसे कर सकते हैं और समय की कमी के कारण आपका छूट गया था, तो आप उस टॉपिक को अभी फिलहाल पहले सबसे पहले उसे जल्दी से कर लें, ठीक है। और उसको उसको टॉपिक को करने के बाद उसके साथ ही आप एटलीस्ट उस टॉपिक से रिलेटेड 50 क्वेश्चंस आप लगा लें और प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस भी उस टॉपिक से रिलेटेड लगा लें, ताकि जो हमारा एक दो टॉपिक छूट गया था वो तो काम हमारा फिनिश हो जाए। उसके बाद ना बेटा आप लोग अपने क्लास के नोट्स जो हैं उनका फास्ट रिवीजन लेके और सिर्फ प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस लगाएं। ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए बता रहा हूं मैं ये बात, और वो भी 2019 के बाद के टॉपिक वाइज। जैसे आपने काइनेमेटिक्स, आपने ऑप्टिक्स, आपने एनएलएम फ्रिक्शन, आपने इलेक्ट्रिसिटी, आपने मैग्नेटिज्म रिवाइज किया, तो क्लास के नोट्स आपके पास हैं तो आप उनको फास्ट रिवाइज करोगे। अभी अभी आपने अटेम्प्ट दिया है तो थ्योरी आपके सामने है, लेकिन एक बार हल्का फुल्का फॉर्मूला रिवीजन लेके आप पीवाईक्यूज स्पेशली 2019 के बाद के टॉपिक वाइज आप करें और क्वेश्चंस को करते टाइम मोस्टली आपसे बनेंगे, और क्वेश्चंस को करते टाइम जहां भी आपको कॉन्सेप्चुअल प्रॉब्लम आती है, जो क्वेश्चन नहीं बन रहा है उससे रिलेटेड थ्योरी आप अच्छे से कवर करें। फिर अपने नोट्स में जाके या अपने टीचर्स की हेल्प लेके या जैसे भी आप फोन पे बात करके कैसे भी करके उस कॉन्सेप्ट को आप अच्छे से कर लें, ठीक है। और ड्यूरिंग द एग्जाम भी जब आपका गैप है तब भी आप जरूर थोड़ा सा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ बने रहें, कहीं ना कहीं वो हेल्प हमें बोर्ड के एग्जाम्स में भी मिलती है, लेकिन बोर्ड की प्रिपरेशन में भी कोई कमी नहीं आनी चाहिए। अब मैं सेकेंड पार्ट उन बच्चों के लिए आता हूं जिन्होंने ड्रॉप लिया है, तो उसमें भी कुछ बच्चे तो ऐसे हैं जो अपना सिलेबस कंप्लीट करके बैठे हुए हैं, ठीक है। कुछ बच्चे ऐसे हैं क्योंकि लास्ट मोमेंट पे डेट्स डिक्लेयर हुई थी और कुछ हड़बड़ाहट हो गई थी बच्चों, आपको जो जैसा आप सब लोग जानते हैं, तो बहुत सारे बच्चे तो घबराहट में ही काफ़ी सारी गलतियां कर बैठे। लेकिन अब अब हमें जिनका सिलेबस पूरा हो गया है उनके लिए और जिनका सिलेबस पूरा अभी नहीं हुआ है, जिनका सिलेबस पूरा नहीं हुआ है वो बचे हुए चैप्टर्स में भी मेहनत करें, उसकी अच्छे से थ्योरी तैयार करें, अपने क्लासरूम में जहां भी वो पढ़ रहे हैं, जैसे भी वो पढ़ रहे हैं, उस थ्योरी को तैयार करें। और याद रखो, पहले अटेम्प्ट ने हमें सिखाया है कि बहुत ज़्यादा डेप्थ की ज़रूरत नहीं है बच्चों, ठीक है। आप अगर एक मॉडरेट लेवल पे भी अपने सब्जेक्ट को तैयार करते हो तो ये काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए, ठीक है। तो सबसे पहले जो रिमेनिंग चैप्टर्स हैं उनको आप तैयार करते रहें, साथ में जो पहले हो चुके चैप्टर्स हैं उनकी थ्योरी के साथ उनको उनकी पहले थ्योरी रिवाइज करते रहें रिवीजन में, और हर चैप्टर के साथ आप मिनिमम 50 क्वेश्चंस जरूर लगाएं। वो 50 क्वेश्चंस आप कहीं से भी कलेक्ट कर सकते हैं, आपके मॉड्यूल्स हैं, आपकी एक्सरसाइजेज हैं, आपके टीचर्स ने आपको होमवर्क दिए, शीट्स हैं, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका सिलेबस कंप्लीशन भी हो जाएगा और जो पुराने जो आपके थ्योरी के चैप्टर्स जो आपने कर लिए थे वो भी आपके रिवाइज हो जाएंगे, ठीक है। हाँ, एक बात जरूर ध्यान रखनी है कि हर चैप्टर की, ड्रॉपर्स के लिए मैं ये बात कर रहा हूं, हर चैप्टर की थ्योरी रिवाइज करने के बाद मिनिमम 50 क्वेश्चंस उस चैप्टर से रिलेटेड आपको लगाने हैं और उसके बाद फिर उस चैप्टर से रिलेटेड 2019 के बाद के जितने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो सारे भी लगाने हैं। और जब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करते टाइम, वही वाली बात जो मैंने ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए भी बताई, वहां पे जो भी आपके डाउट्स आते हैं उन डाउट्स से रिलेटेड थ्योरी कॉन्सेप्ट सारे हमें नोट्स देख के अच्छे से कवर करने हैं। बेटा बिलीव मी, बिलीव मी, आपकी अगर आपने 2019 के बाद प्रेजेंट ये जो ये अटेम्प्ट हुआ ये वाले क्वेश्चंस भी करने हैं, तो अगर इतने क्वेश्चंस आपने किए और उनमें जहां जहां आपके डाउट्स हैं उससे रिलेटेड सारे जो थ्योरेटिकल पॉइंट्स हैं, कॉन्सेप्चुअल पॉइंट्स हैं, वो सारे आपने अच्छे से कर लिए, तो होपफुली आपका सेकंड अटेम्प्ट बहुत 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 बेटर जाने वाला है, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। एक पॉइंट का और ध्यान रखना है कि जब आप पढ़ रहे हैं और अगर कोई टॉपिक या चैप्टर किसी भी सब्जेक्ट का है आपने कभी पहले पढ़ा और वो आपको बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, आपको उसको करने में मजा नहीं आया, आपका उसमें कॉन्फिडेंस लेवल ही नहीं है, तो बिल्कुल आप उस चैप्टर को छोड़ दीजिए, वो किसी भी सब्जेक्ट का है, बिल्कुल छोड़ दीजिए। आप 90% सिलेबस कवरेज या अगर बहुत खराब स्थिति है तो आप 80% अच्छे सिलेबस कवरेज के साथ भी अगर एग्जाम में अपीयर होते हैं तो मैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप एग्जाम में एक अच्छी परफॉर्मेंस लेके आएंगे, ठीक है बच्चों। तो ये सारी बातों का ध्यान रखना है। शॉर्ट में वापस से रिपीट करता हूं, जो चैप्टर्स आपके पहले खराब रहे, जिनमें कोई कॉन्फिडेंस लेवल आपका नहीं था या आपको उसमें कॉन्फिडेंस आ ही नहीं रहा है, उन चैप्टर्स को आप बिल्कुल छोड़ सकते हैं। आप 80%, 90% अच्छे से तैयार करके जा सकते हैं।
थ्योरी करने के बाद आप उस चैप्टर से रिलेटेड 50 क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए जरूर लगाएं और फिर साथ में 2019 के बाद के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जितने भी हैं टॉपिक वाइज वो सारे आप जरूर अटेम्प्ट करें और उसमें जहां भी प्रॉब्लम्स आपको आती हैं किसी भी तरीके से आप नोट्स पढ़ के अपनी टीचर्स की हेल्प लेके और उन सारे कॉन्सेप्चुअल पॉइंट्स को अच्छे से रिजॉल्व कर लें, ठीक है। उसके बाद अपनी बॉडी क्लॉक, ठीक है, अपनी जो लाइफस्टाइल है उसको सही रखें, हेल्थ का स्पेशली ध्यान रखें, ठीक है, सोने का टाइम, खाने का टाइम वो सब फिक्स करके रखें और जो एग्जाम टाइम अपना होता है उस समय पे स्पेशली हमें पढ़ना चाहिए, उस समय बिल्कुल नहीं सोना चाहिए, ठीक है। तो करते रहो बच्चों तैयारी, ठीक है। समय आपका है, एग्जाम आपका है, आपके पेरेंट्स, आपके फ्रेंड्स, हम लोग, टीचर्स लोग, ठीक है, सब आपके साथ हैं, सबकी विशेष आपके साथ हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर आप ईमानदारी से मेहनत करेंगे तो सेकंड अटेम्प्ट में जरूर आपको सक्सेस मिलेगी, ठीक है। मैं पूरी Unacademy offline centre Indore की टीम की तरफ से आपको बोल रहा हूं, wish you all the best, good luck, all the best.